Welcome back to the channel. तो आज हम फिर से अपनी Pokemon unbound की जर्नी को कंटिन्यू करने वाले हैं। तो गाइस चलो इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। पर उससे पहले मैं तुम सबसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ क्योंकि जो लाइव स्ट्रीम मैंने डाली थी वो गलती से हम्म, टेढ़ी चली गई थी, इसलिए उसके लिए मुझे माफ़ कर देना। और तो आज हमें लेना है पार्सल।
देखते हैं कि आज हमें क्या करना है। चलो आगे चलते हैं। और ये बीच में एक स्नोरंट आ गया है, तो गिबल फायर फैंग से इसे हरा दो। अब आगे चलते हैं। और ये एक और पोकेमोन वैनिलिटी, ये आइसक्रीम जैसा पोकेमोन है, केवल इसको आइसक्रीम समझ के खा ना जाए। तो आगे चलते हैं। हमें प्रोफेसर का पार्सल लेना है और उन्हें डिलीवर करना है। और ये अंकल कह रहे हैं कि तुम्हें पहले बर्लिन टाउन जाना है और प्रोफेसर का पार्सल लेके उन्हें दोगे, फिर ही मैं तुम्हें आगे जाने दूंगा। तो ठीक है। तो ये क्या, यहाँ पे एक आर्टिकुनो की स्टैचू है, यानी मूर्ति है। और इसमें बता रहे हैं कि आर्टिकुनो ने एक बड़े डार्कनेस को हर्डल किया था, मतलब उसको संभाला था। और ये क्या, शैडो ग्रंट, ओ ये वो पैकेज लेने आया मुझे लगता है। ओ ये उससे पैकेज मांग रहा है पर वो देना नहीं चाहता, पर शायद ये लेके ही मानेगा। देखते हैं। अरे चल क्यों नहीं रहा? आई सी वेल डन। ओ इसने अपना स्नीजल निकाली और ये स्नीजल उस पर हमला कर रहा है। ओ इसने उसे पैसे दिए और उससे वो सामान ले लिया। और ये बोल रहा है कि तुम भी उन्हें वो पैकेज लेने आए हो। तो ये बोल रहा है क्या तुम उनसे फाइट करोगे या फिर मुझे जाने दोगे? हम फाइट करेंगे और इसे हराएंगे। Sneasel versus Gible, fire fang super effective चीज़ है। तो ये एक ही अटैक में हार चुका है, बहुत ही अच्छे गिबल। तो हमने हरा दिया है शैडो ग्रंट को। और अब देखते हैं शायद ये हमें दे देगा। नहीं, वो भाग गया है, तो हम भी उसके पीछे जाएंगे। यहाँ पे वो पुलिस अंकल थे, उन्हें शिकायत करेंगे, पर वो पुलिस अंकल है कहाँ, इधर उधर भाग रहे होंगे। और ये हैं क्या, ये तो कुछ और ही बात कर रहे हैं। ठीक है। ओ ये क्या, ये तो वही मार्लॉन है ना। वो तो इसने चोरी करवाया है वो पैकेज। तो देखते हैं।
ये बोल रहा है कि अब हमें पुलिस को अपनी टेल पे नचाना है और अब ये ख़त्म कर देंगे गेम को। और ये कोई जैप है उसको रिपोर्ट करना है इन्हें। देखते हैं ये अंकल क्या बोल रहे हैं। ये अंकल वही बोल रहे हैं जो पहले बोल रहे थे। तो हम आगे चलते हैं, मतलब प्रोफेसर के पास चलते हैं क्योंकि उनका पार्सल चोरी हो चुका है। पर ये बीच में पोकेमोन क्यों आ रहे हैं? और ये एक और पोकेमोन वैनिलिटी, फिर से आइसक्रीम। और ये इस आइसक्रीम को भी हमारी गिबल ने खा लिया है। और गिबल लेवल 16 का इवॉल्व कितनी लेवल में होता है तो मुझे कमेंट्स में बताना कि गिबल कितनी लेवल में इवॉल्व होता है। वैसे मुझे लगता है कि ये शायद 28 लेवल में इवॉल्व होगा। ओ ये प्रोफेसर भी वही बोल रहे हैं जो ये पहले बोल रहे थे। तो ठीक है, हम चलते हैं आगे। ओ मुझे वहाँ पे मार्लोन दिखा। ठीक है, उसके पास एक कैक्टेनिया है, इसने वो पेड़ काट दिया है। तो ठीक है। और ये क्या बोल रहे हैं, इसका मतलब तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। ओ ये शायद आर्टिकुनो को बुला रहे हैं कुछ बोल के। ओ ये क्या आर्टिकुनो आ चुका है। ये बोल रहे शेडो वॉरियर्स रिस्ट्रेन it, मतलब इसे पकड़ लेंगे लगता है कि आर्टिकुनो तुम मेरे हो। और इसने इसे पोकेबॉल में पकड़ लिया है। और ये बोल रहे हैं कि अब हम जैप को रिपोर्ट करेंगे फिर से। और इनमें से एक ग्रंट हमसे फाइट करेगा। ठीक है, हम आराम से हरा सकते हैं। और इसके पास है एक स्नोरंट। इनके पास अभी आइस टाइप के अलावा कोई भी अलग पोकेमोन है भी नहीं। तो ठीक है, हमने हरा दिया है। और चलते हैं। और ये हमें पैकेज दे रहा है वापस। ठीक है, और इन्होंने इसमें से एक पोकेबॉल फेंक दी है, एक पोकेबॉल इन्होंने ख़राब कर दी है बेचारे प्रोफेसर की। तो हम प्रोफेसर को दे देते हैं और हमने इनको पार्सल दे दिया है। और ये बोल रहे हैं कि इनके फ्रेंड हैं ओक, उन्होंने भेजा था ये। तो देखते हैं पार्सल पोकेडेक्स। ओ ये बोल रहे हैं कि मास्टर बॉल गायब है यहाँ से। तो ये पूछ रहे हैं कि हमने इसे ओपन किया था, तो हम यस कर देते हैं क्योंकि एक तरीके से हम ओपन किया ही था।
ओ तो वो जो पोकेबॉल आर्टिकुनो पे इन्होंने फेंकी थी, वो शायद मास्टर बॉल थी, और शायद एक नहीं, ये थोड़ी ज़्यादा मास्टर बॉल्स थी। तो ये बोल रहे हैं कि इनका एक पुराना दोस्त है जो ड्रेस्को टाउन में जाता है तो शायद अब हमें ड्रेस्को टाउन में जाना है ICICLE CAVE में से। तो ठीक है। ये बोल रहे हैं कि तुम ICICLE CAVE जानते नहीं होगे तो टाउन मैप ले लो, इसमें तुम्हें सब पता लग जाएगा। तो ठीक है, हम चलते हैं। अरे ये प्रोफेसर कितना बोल रहे हैं, हमें जाने भी नहीं दे रहे हैं। ओ, हमें मिल गया है एक पोकेडेक्स जो कि आया है कैंटो से, उसमें बोरियस रीजन के पोकेमोन्स के बारे में सारा डेटा इन, इन डाल रखा है। तो हमें ये बोल रहे हैं कि रिकॉर्ड करना है डेटा अगर तुम चाहो तो। और ये बोल रहे हैं कि तुम इसमें उन पोकेमोन्स के बेस स्टैट्स भी देख सकते हो, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है एक पोकेमोन के लिए। तो ठीक है। ये बोल रहे हैं कि इसकी बहन रहती है इसी सिटी में, क्या नाम था मैं देख नहीं पाया, कोई नहीं, अपने आप पता लग जाएगा। चल चलते। ओ पैकेज, और इसमें है एक पोकेडेक्स जो कि हमारे राइवल के लिए है। तो मुझे लगता है हमें हमारा राइवल मिल सकता है बीच में किधर। तो ठीक है, हम चलते हैं ICICLE CAVE में, जहाँ पे वो बुढ़े अंकल खड़े थे। एक और स्नोरंट बीच में, फायर फैंग का यूज़ करेंगे और चलते हैं। एक और पोकेमोन एनकाउंटर, और ये है एक वैनिलिटी। तो हम इसे रन कर देते हैं क्योंकि हमारी हेल्थ भी ज़्यादा नहीं है और ऊपर से फायर फैंग भी कम है। पर ये वैनिलिटी मान नहीं रहे हैं तो इन्हें हरा के ही छोड़ेंगे। ओ यहाँ से तो रास्ता ही नहीं है, पहले भी ऐसे रास्ता था तो मैंने सोचा यहाँ से भी होगा। तो ठीक है, आगे चलते हैं। एक और वैनिलिटी रन कर देते हैं सिंपली इससे, और हम लगभग पहुँच चुके हैं ICICLE CAVE में। और ये एक और वैनिलिटी आ चुका है बीच में, पर कोई नहीं। और इन बूढ़े अंकल से बात करके देखते हैं। और ये बोल रहा है कि प्रोफेसर लॉग ने तुम्हें पोकेबॉल दी है, और ये क्या हमें इसमें भी पोकेमोन पकड़ना सिखाएगा। और सेवन लेवल का वैनिलिटी, वो पोकेमॉन Radical Red वाले अंकल तो ठीक थे, वो तो कम से कम फाइव लेवल का वीडल पकड़ते थे। इन्होंने तो सेवन लेवल का वैनिलिटी पकड़ा है। क्या चक्कर है इन अंकल्स का, पता नहीं इनके हाथों में क्या होता है जिससे पकड़ लेते हैं। ओ, हमें मिली एक क्विक बॉल। तो क्विक बॉल का काम होता है, अगर हम पहली शुरू की एक या दो टर्न्स में उसे यूज़ करते हैं तो ज़्यादा इफेक्टिव रहती है। और ये एक और वाइल्ड एनकाउंटर ज़ूबैट से। और ये बोल रहा है कि तुम ICICLE CAVE को अच्छे से एक्सप्लोर करो और देखो। चलते हैं। और वो जो आइस पड़ी हुई है, शायद वहाँ पे कोई हिडन आइटम हो सकता है, इसलिए हम उसे अच्छे से चेक कर लेंगे। यहाँ पे कोई हिडन आइटम नहीं है, तो आगे चलते हैं। बर्गी माइट, ये पोकेमॉन तो एकदम बर्गर जैसा दिखता है। और ये स्पील एक सील पोकेमॉन। ओ, मेरे पास तो रिपेल भी नहीं है, मैं सोचा था मेरे पास रिपेल तो होंगे। देखते हैं ICICLE CAVE में से कहाँ पे निकलेंगे। यहाँ पे तो ICICLE CAVE इधर दिख भी नहीं रही है। रेस्को टाउन पर ICICLE CAVE कहाँ थी? ICICLE CAVE का तो नाम भी नहीं आया। एक और बैर मिट्टी माइट मखीता, आइस टाइप वाली जगह में मखीता जैसे पोकेमोन क्या कर रहे हैं। और ये एक बैटल हो चुकी है हमारी। और ये है स्नोरंट वर्सेस गिबल। हम यूज़ करेंगे फायर फैंग का, और ये हमने हरा दिया है इसको भी, तो ठीक है। रॉगन रोला, रॉगन रोला पे सैंटूम सुपर इफेक्टिव होगा, तो हम वो यूज़ करेंगे और हमने इसे एक अटैक में हरा दिया है। और वहाँ पे एक पोकेबॉल पड़ी है, मतलब दो पोकेबॉल पड़ी हैं, पर एक के लिए हमें यूज़ करना है रॉक स्मैश, जो कि हमारे पास है नहीं। यहाँ पे बहुत अलग अलग चीज़ें यूज़ करनी है, जैसे सर्फ, रॉक स्मैश वगैरह। मुझे लगता है इस गेम में शायद बाद में आना था, पर यहाँ पे शुरू के ट्रेनर से फाइट करके लगता है कि ये केव में से ही जाना है, तो मुझे थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। और हमारे फायर फैंग भी ख़त्म होने वाले हैं, तो हम थोड़े सैंटूम्स का भी यूज़ करेंगे। और इसने हमें फॉरवार्म कर दिया है, तो हम सैंटूम का यूज़ कर लेते हैं और हमने हरा दिया है।
कितने पोकेमोन हैं यहाँ पे, बार बार पोकेमोन आए जा रहे हैं। ओ चैंसी बहुत ही सही टाइम पे हमें मिली है, क्योंकि हमारे फायर फैंग लगभग ख़त्म हो गए थे। और ये एक और बैटल, उसके पास है मखीता। मखीता को हम यूज़ करेंगे टैकल। ओ ये तो हमें मारे ही जा रहा है आर्म थ्रस्ट से, कटक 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 मारे ही जा रहा था, चार बार मारा। स्क्रैगी, ओ पे बैक की तो बहुत स्ट्रांग मूव है, अगर बाद में लग गए तो। तो हमने हरा दिया है स्क्रैगी को भी। और देख लेते हैं यहाँ पे कोई हिडन, यहाँ से तो सर्फ करके जाना है, सर्फ हमारे पास है नहीं। और ऊपर एक पोके बॉल भी पड़ी है। मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे जब मुझे सब चीज़ें मिल जाएंगी, जैसे कि सर्फ, रॉक स्मैश वगैरह वगैरह, तो मैं आके यहाँ पे ये सारी चीज़ें ले लूँगा। ये एक और मखीता, हम हील हो लेते हैं और चलते हैं आगे। मैं सोच रहा हूँ मैंने रिपेल्स क्यों नहीं खरीदे। पीछे चलते हैं क्योंकि मुझे लगता नहीं है कि यहाँ से हमें जाना है किधर। और ये एक और मखीता आ गया है बीच में। तो लगभग हम ये केव पार कर ही चुके हैं। बर्लिन टाउन में आ चुके हैं हम। ओ ये केव में जाना है शायद, पर यहाँ पे रॉक क्लाइंब का यूज़ करना है जो कि हमारे पास अभी है नहीं, तो हम ख़रीद लेते हैं इससे रिपेल्स। और मुझे लगता है कि हमें शायद वहाँ से ही जाना था, पर कोई नहीं, देखते हैं। तो दस तो थोड़े ज़्यादा हो जाएंगे क्योंकि हमारे पास अभी इतने रुपए है भी नहीं। हम पोशंस भी तीन ले लेते हैं ताकि पाँच हो जाए। और चलते हैं फिर से वापस वो ICICLE CAVE में। उससे पहले एक बार मैं चेक करना चाहता हूँ कि यहाँ पे कुछ और तो नहीं है। टाउन में हमें देखना पड़ेगा कि ICICLE CAVE ख़त्म कहाँ पे होगी। ये फ्लावर पैराडाइज है, ओ वहाँ पे ख़त्म होगी तो ICICLE CAVE. तो ठीक है, हमें फिर से ICICLE CAVE में जाना पड़ेगा।
और ये मैं चेक कर रहा था कि मैंने लास्ट टाइम सेव कहाँ पे किया है। और ये रोगेनरोला स्वाइन अब आ गया है फिर से। और ये हमारा राइवल गब्बर आ चुका है, तो हम इसे दे देते हैं इसका पोकेडेक्स। और ठीक है। और ये क्या, इसने तो हमसे बैटल भी चालू कर दी है। इसके पास है स्वाइन अप लेवल ट्वेल्व का, और इसकी स्पीड भी हमसे तेज़ है, पर कोई बात नहीं। ओ एक अटैक में नहीं, और पाउडर स्नो ओ नहीं, ये तो हम पे चार गुना इफेक्टिव है। केवल एक और लेवल अप हो चुका है इसका, लावेटार लेवल थर्टीन का है। हम यूज़ कर लेते हैं सैंडटूम का, और ये हारा नहीं है तो सैंडस्टॉर्म इससे हमें कुछ नहीं होगा। तो हमने हरा दिया है हमारे राइवल गब्बर को, तो ठीक है। ओ इसने हमें पाचा बेरीज दी है। ओ तो ये बोल रहा है कि शायद पहले या दूसरे जिम में ये बार बार पोकेमॉन पॉइजन कर देते हैं, तो तुम पाचा बेरीज अपने पोकेमॉन को दे सकते हो। तो हम दे देते हैं पाचा बेरी अपने गिबल को और चलते हैं आगे। और ये एक स्पील, और ये बार बार सी स्पील आए ही जा रहे हैं।
और ये एक और बैटल, इसके पास एक स्पील है जो कि एक वाटर और आइस टाइप पोकेमोन होता है। हम यूज़ कर लेते हैं सैंटूम, वो इसने यूज़ किया है वाटर गन, और ये हमने हरा दिया है स्पील को। अगला पोकेमोन है बर्माइट। वो थोड़ा सा बच गया और उसने यूज़ किया है कर्स। कर्स दो टाइप के होते हैं, जो घोस्ट टाइप वाला कर्स होता है उससे वो जो पोकेमोन कर्स यूज़ करता है उसकी आधी हेल्थ कम हो जाती है और वो धीरे धीरे हमें भी एफ्लिक्ट करता है। पर इस वाले कर्स से बस स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है और अटैक और डिफेंस बढ़ जाता है। वो मैं तो भूल गया था, मैंने रिपेल्स भी खरीदे हैं। और ये हमारी बैटल हो गई। और उसके पास एक रटाटा, ओ ये लगभग हार ही गया था, इसने यूज़ किया है परसूट का। सेनेट्रिट, तो हम इसे हरा देंगे, ठीक है। और मैं सोच रहा हूँ कि मैं भी हमारे राइवल की तरह एक और नया पोकेमोन पकड़ूँ, तो तुम लोग मुझे कमेंट्स में बता सकते हो कि मुझे कौन सा पोकेमोन पकड़ना चाहिए। तो हमें मिला है एक सुपर पोशन हमारे पास। ओ हम निकल चुके हैं बाहर और ये आ गए हैं मार्लॉन और उसके साथी। और ये किसी सिंडर वॉल्केनो की बात कर रहे हैं। वॉल्केनो मतलब तो मोल्ट्रेस भी हो सकता है, क्योंकि मोल्ट्रेस फायर का प्रतीक है और वॉल्केनो में भी एक तरीके से फायर ही होती है। और ये बोल रहे हैं कि थोड़ी देर पह, मतलब पहले किड्स बच्चों ने हमें नोटिस कर लिया था और उन्होंने हमें तंग भी किया था। तो अब ये जा रहे हैं और ये एक और बैटल, और ये इनके पास है रोगन रोला। तो हमने हरा दिया है रोगन रोला को। और ड्रिलबुर, ड्रिलबुर तो एक ग्राउंड टाइप पोकेमोन है, तो इसके ऊपर कुछ भी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। और ये हॉर्न क्लोज, और इसने खुद को ही क्लोज से काट लिया है।
और ये मुझे लगता है मुझे बैटल करेंगी। टाउन मैप में देख लेते हैं। और ड्रेस को टाउन पास में ही है। ओ, ये हमारी एक और बैटल हो चुकी है। उसके पास है पैट्रेट। वो यूज़ कर रहा है बाइट का। ओ नो, हम तो गए। तो अब मुझे मेरे गेम को लोड करना पड़ेगा। माफ़ कर देना। तो हम निकल चुके हैं बाहर। अच्छा हुआ हमने थोड़ी देर पहले सेव कर लिया था, वरना हमें फिर से बहुत दूर आना पड़ता। और लगता है हमें इनसे फिर से बैटल करनी पड़ेगी। अरे ये क्या बैटल करके ही मानेंगे। यहाँ से चल के देखते हैं। और यहाँ पे तो रास्ता ही नहीं है। लगता है इसे पता है कि जब हम नीचे जाएंगे तब ये नीचे देखता है, और जब हम ऊपर जाएंगे तब ये ऊपर देखता है। तो इसे हरा ही देते हैं। और इसकी वीक आर्मर एबिलिटी पता नहीं क्या है। और ये हमने हरा दिया है रोगन रोला को। ओ फ्यूरी स्पाइक्स, ओ नहीं नहीं नहीं, ओ नहीं, मुझे फिर से गेम को लोड करना पड़ा। अरे ये मेरा गेम अपने आप ही लोड हो रहा है, पता नहीं क्यों। और रोगन रोला अब की बार हम इसे हरा देंगे लगता है आराम से। उसने यूज़ किया है हार्डन, हार्डन से कुछ ही नहीं होने वाला है।
हम यूज़ कर लेते हैं सैंडस्टॉर्म और इसे हरा देंगे। तो ड्रिलबुर पिछली बार इसने हमें हरा दिया था, पर अब की बार हम इससे हमारा बदला पूरा करेंगे। और ये फिर से फ्यूरी स्वाइप्स मार रहा है और ये हमेशा चार बार ही क्यों मारता है ड्रिलबुर। और इसे हमारा अटैक अवॉइड कर दिया है और लगता है ये हमें फिर से हरा देगा। नहीं, हम बच चुके हैं और ये हमने हरा दिया है अंकल को फिर से। अब की बार हम इस लड़की से बात करके देख ही लेते हैं। ओ तो ये हमें टेलीपोर्ट कर देगी, तो ठीक है, हम सेव करके करवा लेते हैं टेलीपोर्ट। और ये हम आ चुके हैं ड्रेस्को टाउन में। तो अगर मैं उनसे पहले ही बात कर लेता तो इतना टाइम वेस्ट नहीं होता। और ये तो मोल्ट्रेस है, तो आर्टिकुनो की तरह इसने भी वो डार्क फोर्स को रोका था। सॉरी, मुझे माफ़ कर देना, मेरे थोड़ी सी जुकाम हो रही है। नहीं, यहाँ पे भी कुछ अलग नहीं है। देखते हैं क्या किसी किसी गेम में यहाँ, ओ ये क्या, यहाँ पे चेयर वगैरह भी लग रही हैं। और ये बंदा भी गेम खेल रहा है मुझे लगता है। क्या बोल रहा है ये, पता नहीं ये क्या बोल रहे हैं, कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। और ये बंदा बाहर क्यों खड़ा है, ये कह रहा है कि ग्रैंडपा, ओ सैंडस्टॉर्म और डीफॉग, सैंडस्टॉर्म और डीफॉग की ज़रूरत है, पर क्यों? और हमने तो हमारी ईबल का सैंडस्टॉर्म भी हटा दिया है। और ये क्या, कौन बोल रहा है? ओ ये है zygarde रिसर्चर ए।
तो ये zygarde के बारे में कुछ बात कर रहे हैं। ये बोल रहे हैं कि zygarde के कुछ पीसेस हैं पूरे बोरियस रीजन में, जो कि zygarde कलोसियन आर्मी का है। पर वो जब बोरियस और कलोस की बैटल हुई थी तब वो यहाँ पे आया था। और zygarde तभी आता है जब इकोसिस्टम में प्रॉब्लम हो। और ये बोल रही है क्या तुम बोरियस रीजन के अलग अलग हिस्सों में ट्रैवल करोगे और वो zygarde के क्यूब ढूंढोगे तो हम ढूंढ लेंगे। और ये बोल रहा है कि हमारा सुपर क्यूब हमें zygarde के सेल्स देखने में और लेने में मदद करेगा। और ये बोल रहा है जब टेन परसेंट हो जाए तब तुम यहाँ पे वापस आ सकते हो। और ये तो जिम जैसा लग रहा है, तो चलते हैं। और ये क्या धुआँ ही धुआँ हो रही है यहाँ पे, कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। और ये हमारी बैटल हो चुके हैं। उसके पास एक चिरूबी, चिरूबी पे तो फायर फैंग सुपर इफेक्टिव है और उसने अवॉइड कर दिया है। और ये क्या आ रहा है, द फॉग इज डीप. ओ मुझे लगता है ये जो फॉग है इसकी वजह से हमारे अटैक्स नहीं लग रहे हैं। ये देखो टैकल वगैरह भी कुछ भी नहीं लग रहे हैं। ऐसी जगहों पे अनअवॉइडेबल अटैक हो तो बहुत अच्छा रहता है, और हमारे पास ऐसा कोई अटैक नहीं है। और हमारे पास सैंडस्टॉर्म या डीफॉग भी नहीं है जिससे हम इसे हटा सकें। और सैंडस्टॉर्म तो गिबल के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि शायद हमारे गिबल की एबिलिटी सैंड व्हील है। उससे ये होता है अगर सैंडस्टॉर्म चल रहा हो तो पोकेमॉन का एफिशिएंसी बढ़ जाता है और पोकेमॉन आराम से बच पाते हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा है मुझे क्या करना है। जिम लीडर कहाँ पे है? ये एक और बैटल हो चुकी है। उसके पास है बर्मी और ये वही फॉग। और ये प्रोटेक्ट का यूज़ क्यों कर रही है?
ये बार बार कभी प्रोटेक्ट का यूज़ कर रही है, कभी अवॉइड कर रही है हमारे अटैक्स को, और ये लग चुका है, और ये लगभग हार ही गई थी। और ये फिर से प्रोटेक्ट, एक बार प्रोटेक्ट का यूज़ करता है, फिर एक बार अटैक करता है, और ये हमने हरा दिया है इस बर्मी को। और गिबल सीखना चाहता है मेटल क्लॉ, हमने सिखा दिया है मेटल क्लॉ से। ओ नहीं, माइंड से हमारी बहुत कम हेल्थ हो चुकी है और वो लगभग हार ही गया था। तो हमें अपने गेम को लोड करना पड़ेगा जब तक इस पर अटैक लग नहीं जाता, और मुझे लगता है इस पर अटैक लगने भी नहीं वाला, तो हम कुछ और यूज़ कर लेते हैं। और ये तो बार बार ही हमारे अटैक्स को अवॉइड किया जा रहा है। अब तो ये सब चीज़ें ही अवॉइड करे जा रहा है। अब लगा है, ओ ये फिर से एक हेल्थ पे बच गया। मुझे बार बार अपने गेम को लोड करना पड़ रहा है। और शायद अब हम इसे हरा सकते हैं। लिक बच गए, हम पैरालाइज नहीं हुए। और इसने फिर से हमारा अटैक अवॉइड कर दिया है, पर अब की बार हमने भी इसका अटैक अवॉइड कर दिया और इसने हमें फिर से हरा दिया है। और ये हार चुका है फाइनली। मैं हमने हरा दिया है पेनसेज को। तो ठीक है। ओ ये लड़की कुछ अलग दिख रही है, पर मैं फिर भी जिम लीडर को ढूंढ लेता हूँ। क्या बोलना चाहती है कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। ओ ये बोल रही है क्या तुम बैटल करने आए हो? ओ मतलब यही है जिम लीडर। और ये बोल रही है कि तुम्हें एक और पोकेमोन अपने साथ लाना होगा वरना मैं तुमसे बैटल नहीं करूँगी। तो मुझे लगता है ये डबल बैटल करने वाली है। हम आज।
के लिए इतना ही करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और हमें बताना कमेंट्स में कि हमें कौन सा पोकेमॉन पकड़ना चाहिए। मिलता हूँ तुम सबसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय।